दर्शकों, विवाह 16 हिंदू संस्कारों में एक मुख्य संस्कार है और बहुत ही महत्वपूर्ण है। विवाह दो व्यक्ति की युति नहीं बल्कि दो परिवार की युति भी कहा जाता है और साथ ही समाज के प्रति आपका जो दायित्व है उसको निर्वाह करना भी कहा जाता है। कई बार कई प्रयास करने के बावजूद भी सही प्रस्ताव ना मिलने के कारण विवाह में देरी देखी जा सकती है, विलंब देखा जा सकता है। इसके अलावा वैदिक ज्योतिष शास्त्र में वर्णित है कि जो ग्रह कारक हैं विवाह के, उनमें से जो सबसे शुभ ग्रह है वो आपके बृहस्पति हैं, शुक्र हैं। इसके अलावा चंद्रमा को भी कहा देखा जाता है। और जो कारक जो भाव है, यानी कि जो कुंडली में आपके जो हाउसेस जिसे कहते हैं या खाना जिसे कहते हैं, वो सप्तम भाव है। एकादश भाव को भी देखा जाता है, द्वितीय भाव को भी देखा जाता है। तो इस प्रकार सब कुछ एनालाइज या विश्लेषण करके इसके आधार पर निष्कर्ष निकाला जा सकता है कि विवाह कैसे होगा, कब होगा और किस प्रकार होगा। लेकिन कई बार दर्शकों ऐसा भी होता है कि जिससे संबंधित आपके ग्रह है, जो विवाह से संबंधित कराने वाले ग्रह, उनकी दशा नहीं होती। दशा होने के बावजूद ट्रांजिट यानी गोचर में उनकी स्थिति खराब होती है, तो इसकी वजह से भी विवाह में विलंब देखी जा सकती है। कई बार विवाह होने के बावजूद भी संबंध विच्छेद हो जाता है, उसके बहुत से कारण होते हैं। तो हरे कृष्ण दर्शकों, Vedic Astro Kendra में आपका स्वागत है। मैं ज्योतिष आचार्य पूजा। तो आज हम ये समझेंगे कि 2024 में किन राशियों के लिए विवाह का योग बनने जा रहा है। ये हम इसको दो भाग में डिवाइड करेंगे, भाग में विभाजित करेंगे। उसका मुख्य कारण ये है कि अगले वर्ष यानी 2024 को बृहस्पति अपना राशि परिवर्तन कर रहे हैं। बहुत बड़ा ये गोचर होने जा रहा है जो कि 3 मई 2024 को होगा। अब उससे पहले कई अन्य राशियों की जो प्रबल संभावना बनेगी, उसके बाद जो है कई अन्य राशियों की बनेगी और कुछ ऐसी राशियां जिनको पूरे वर्ष संघर्ष की स्थिति देखने को मिल सकती है। अब 2024 में जिनके लिए अच्छे योग बनने जा रहे हैं, जो कि हम पूरे साल की अगर हम बात करें तो उनमें से जो भाग्यशाली राशियां हैं वो है आपकी मेष राशि है, मिथुन राशि है, सिंह राशि, तुला राशि और कुंभ राशि है। तो ये कह सकते हैं इन राशियों को पूरे वर्ष अच्छा योग बनेगा। अब किन राशियों का 3 मई के बाद योग बनेगा, उनमें है वृषभ राशि है, कर्क राशि है, वृश्चिक राशि है। कन्या राशि का हम 50-50% इसलिए कह सकते हैं क्योंकि कन्या राशि के लगन में और सप्तम भाव में केतु और राहु गोचर कर रहे हैं, तो ये कुछ इस प्रकार का विलंब ला सकते हैं। देखिए, जो भी पापी ग्रह होते हैं, जैसे आपके राहु केतु हो गए, शनि हो गए, अगर इनका संबंध आपके सप्तम भाव में हो जाए तो निश्चित तौर से आप देख लीजिए विवाह में विलंब लाते हैं और विवाह जल्दी भी कराने का प्रयास करें तो उसका अनुभव बहुत ही कड़वा होता है। दूसरी बात, मंगल भी इसमें पीछे नहीं है क्योंकि मांगलिक दोष के कारण भी विवाह में विलंब देखा जा सकता है। कई बार सेम एनर्जी मैच नहीं होने की वजह से विवाह में विलंब देखा जा सकता है। और आप देख सकते हैं कि वर और वधू यानी लड़का लड़की आपस में एक एनर्जी, एक ऊर्जा जो आपस में मैच नहीं हो पाती, जिसकी वजह से विवाह प्रस्ताव चुनने में बहुत समय लग जाता है। तो इन सब ग्रहों के उपाय भी हैं, लेकिन फिर भी अपना समय ये ज़रूर लेते हैं और जितना विलंब लेंगे उतना आपको अनुभव होगा किस प्रकार आपको आगे अपने प्रस्ताव को चुनना है।
शनि इस प्रकार का निश्चित करते हैं कि आपको पहले मैच्योरिटी हासिल करनी है, आप पहले समझदार हो जाइए, तब आप विवाह संस्कार में जाएं, क्योंकि तब आपको एक स्थायित्व प्रदान करेंगे। जल्दबाजी किसी प्रकार का आप दिखाने की कोशिश करेंगे तो आप ये देखेंगे कि कहीं ना कहीं आपके विवाह के पश्चात कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आप लोगों के बीच में बनी हुई है, खासकर एडजस्टमेंट को लेकर। तो जो शनि है वो एक मैच्योरिटी का कारक है, मतलब कि आपके जो गंभीरता ग्रह के कारक हैं। तो जब तक आपके भीतर गंभीरता नहीं होगी, आप इस जो कहते कह सकते हैं कि पवित्र संबंध को किस प्रकार समझेंगे। तो ये हम समझेंगे कि किस प्रकार आपके योग बनने जाने। जो अन्य राशि हैं, जो हमारी बची हुई राशि जैसे धनु राशि है, मकर राशि है, तो मीन राशि वालों के लिए बहुत संघर्ष देखना पड़ सकता है, वो कैसे हम समझेंगे। तो शुरुआत करेंगे पहली राशि मेष राशि से। मेष राशि वालों की यदि हम कहें तो प्रथम भाव यानी आपके लगन भाव में ही बृहस्पति गोचर कर रहे हैं। ये लगभग यहाँ पे मई तक, 3 मई तक यहीं पर रहेंगे, जिनकी दृष्टि सप्तम भाव में पड़ रही है, पंचम भाव में पड़ रही है और नवम भाव में पड़ रही है। और आपके लग्नेश फिलहाल शुरुआत तो करेंगे आपके नवम भाव यानी नवम भाव की से शुरुआत करेंगे राशि से। तब नवम भाव और लगन में राशि एक्सचेंज हो रहा है, राशि परिवर्तन हो रहा है, दोनों एक दूसरे की राशि में बैठे हैं, तो एक अच्छा शुरुआत कह सकते हैं आपके लिए। शुरुआत में कुछ अच्छी आपको प्रस्ताव मिल सकती है। यदि पहले से चर्चा हो रही है तो आप निश्चित जान लीजिए कि ये फाइनल होने में कोई देरी नहीं लगेगी और अच्छा योग बन रहा है आपका। अगर हाँ 3 मई के बाद भी हम अगर बात करें तो बृहस्पति आपके द्वितीय भाव में जाएंगे, तो भी इसलिए कहा जाएगा कि ये भी आपके विवाह के कारक के लिए बहुत अच्छे हैं, क्योंकि द्वितीय भाव को भी हम कंसीडर करते हैं विवाह में जब भी, भी हम विश्लेषण करते हैं, और एकादश भाव को भी हम ज़रूर देखते हैं। तो इस प्रकार यदि हम पूरी इस को एनालाइज करें, विश्लेषण करें पूरे साल के लिए, तो मेष राशि का प्रबल योग बनने जा रहा है 2024 में विवाह का। साथ ही आपको एक मैच्योरिटी देखने को मिलेगी, क्लैरिटी देखने को मिलेगी, खासकर 31 दिसंबर के बाद जैसे ही बृहस्पति वक्री अवस्था से बाहर होकर मार्गी होंगे तो धीरे धीरे जो भी काम अटके हुए वो बनना शुरू हो जाएंगे। जो विलंब लग रहा था उसमें आप देखेंगे काफ़ी कमी आ रही है और ये बहुत अच्छे संकेत हैं। साथ ही आपका अगर बृहस्पति की शुभ दृष्टि लगन में, लगन से आपके सप्तम भाव में पड़े तो इस प्रकार का प्रस्ताव भी आपको मिल सकता है जहाँ पे आपको आत्मसंतुष्टि प्राप्त हो। साथ ही आप एक प्रकार की खोज कर रहे हैं जो उसको आपको लगेगा कि आपकी खोज यहाँ पे आके पूर्ण हो गई है। तो इस प्रकार का कुछ अच्छे संकेत आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन राहु और केतु की थोड़ी दृष्टि आपको परेशान कर सकती है। जैसे राहु आपके द्वादश भाव में गोचर कर रहे हो, केतु आपके छठे भाव में, तो राहु की दृष्टि आप देख सकते हैं कि आपके चतुर चतुर्भाव में पड़ेगी, जो आपके पारिवारिक सुख के बारे में कहा जाता है, और पूरे साल राहु यहीं पे गोचर करेंगे। तो शुरुआत में एडजस्टमेंट की थोड़ी दिक्कत आ सकती है, तो आप अपने भीतर एक धैर्य बना के चलें, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, एक पेशेंस बहुत ज़रूरी है, क्योंकि तभी आप अपनी स्थिति को समझेंगे, अपने आप को स्थिति को ढालने के लिए आप समर्थ होंगे, सहज महसूस करेंगे, अन्यथा आपको बहुत संघर्ष देखना पड़ सकता है। तो शुरुआत में आपको एडजस्टमेंट की दिक्कत आ सकती है।
उसके बाद सब बढ़िया होगा। उसके बाद आप देखेंगे कि धीरे धीरे आप अपने आप को अच्छी तरीके से अपने नई सिचुएशन में आपको ढाल पा रहे हैं। तो 2024 की शुरुआत आपके लिए बहुत बढ़िया होने वाली है। उसके मई के बाद भी अगर राशि परिवर्तन होता है बृहस्पति का तो भी आपको अच्छा योग बनेगा, देखने को मिलता है। अब शनि जैसे यहाँ पे आपके एकादश भाव में गोचर करें, इनकी दृष्टि पंचम भाव में पड़ रही है, तो प्रेम विवाह की चर्चा भी सफल हो सकती है। साथ ही एक आप देखेंगे कि शनि का आपको गंभीरता प्रदान करें, यहाँ पे तीसरी दृष्टि आपके लगन पे पड़ रही है, तो कहीं ना कहीं आप निर्णय लेने में ना जल्दबाजी दिखाएंगे और ना ही आप उत्सुकता अधीरतापन दिखाएंगे, और इसी आधार पर आप एक सही निर्णय लेने की स्थिति में रहेंगे और ये आपके लिए बहुत अच्छी पोजीशन है। अब दूसरी राशि वृषभ राशि के बारे में बात करें तो जो जिसके मैंने कहा था कि आपका 3 मई के बाद बन रहा है। देखिए बृहस्पति आपके द्वादश भाव में गोचर कर रही हैं, तो थोड़ी स्थिति आपके पक्ष में भी और विपक्ष में भी। द्वादश भाव हानि का भाव होता है और नुकसान का होता है। 6 8 12 जो कि त्रिक भाव कहे जाते हैं ज्योतिष शास्त्र में, तो अच्छे भाव नहीं कहे गए हैं। तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ नुकसान या विलंब या बिना मतलब के आप देख सकते हैं कि कोई ना कोई अड़चन देख सकते हैं आपके विवाह प्रस्ताव को फाइनल होने में। लेकिन जैसे ही बृहस्पति आपके लगन में प्रवेश करेंगे और यहाँ से आपके सप्तम भाव में दृष्टि डालेंगे तो आप देखेंगे मई के बाद आपकी जितनी जितना भी विलंब लगा तो उसमें आप जितनी तेज़ी देखेंगे, साथ ही कुछ विवाह के प्रस्ताव में चर्चा चल रही है तो जो बेमन से चल रही है या विलंब लगा के चल रही है, अचानक उसमें तेज़ी देखेंगे और एकदम से कब पक्का हो गया आपको पता भी नहीं चलेगा। तो इस प्रकार की स्थिति आपको देखने को मिलेगी। शुरुआत तो काफ़ी अच्छी होने जा रही है क्योंकि शुक्र आपके सप्तम भाव में गोचर करें, लेकिन कहीं ना कहीं आप ये वृश्चिक राशि में शुक्र का होना एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि एडजस्टमेंट या समझौता करने की स्थिति भी दे सकते हैं, जहाँ पे आपको लगे कि चलो आप यहाँ से समझौता कर लेते हैं या कुछ एडजस्टमेंट कर लेते हैं, कुछ इस प्रकार का कुछ देखने को मिल सकता है। अगर आप थोड़ा आ, आ, क्या कहते हैं प्रतीक्षा कर सकते हैं, वेट कर सकते हैं, तो आप 3 मई के बाद देखेंगे कि काफ़ी अच्छे आपको प्रस्ताव मिल सकते हैं। तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है। दूसरी बात, राहु आपके एकादश भाव में गोचर कर रहे हैं और केतु आपके पंचम भाव में गोचर कर रहे हैं और ये पूरे वर्ष यहीं पे रहेंगे। तो हो सकता है कि आपको जो विवाह का प्रस्ताव है या प्रेम संबंध आपका जो बने जिस व्यक्ति के साथ, वो आपकी कम्युनिटी से बाहर हो, क्योंकि बहुत ऐसी प्रबल संभावना है। राहु जो है अनकन्वेंशनल मैरिज देता है, यानी कि आप देखेंगे कि कुछ मैरिज में कुछ अनकन्वेंशनल या कुछ ऐसा होगा जो कि आपके रेगुलर जो आपके विवाह होते हैं उससे बिल्कुल भिन्न होगा, या तो आप कुछ कम्युनिटी डिफरेंस होगा आप लोगों के बीच में, कुछ कुछ ना कुछ डिफरेंट ज़रूर होगा। तो राहु इस प्रकार की संभावना देते हैं। इस प्रकार का आप राहु को देख सकते हैं। उसके बाद राहु का संबंध जो है आपका सप्तम भाव से भी रहेगा, तो आप इस प्रकार का ये तो बिल्कुल निश्चित हो जाता है कि जो राहु है अनकन्वेंशनल मैरिज यानी कम्युनिटी से बाहर कुछ रिलेशनशिप आपके बन सकते हैं, इसकी प्रबल संभावना है। तो मई के बाद यानी मध्य दो के बाद की अगर हम बात करें तो ये एक प्रबल संभावना आपके लिए बन रही है विवाह होने की। तीसरी राशि मिथुन राशि की यदि हम चर्चा करें तो देखिए यहाँ पे बहुत अच्छा योग बनाने जा रही है। बृहस्पति 3 मई से पहले बहुत अच्छा आपको मौका देंगे विवाह का। यहाँ आपके एकादश भाव में गोचर कर रहे हैं, मंगल आपके सप्तम भाव में गोचर करेंगे, ये जो कि शुरुआत मंगल जल्दी राशि परिवर्तन करेंगे तो जो नए वर्ष की शुरुआत कुछ इस प्रकार हो रही है। अब आपके सप्तम और एकादश भाव में राशि परिवर्तन हो रहा है तो एक शुभ संकेत आप कह सकते हैं विवाह का। आप अगर पहले से चर्चा हो रही है या विवाह का प्रस्ताव आपको मिल सकता है, अचानक से कब चर्चा हुई कब फाइनल हो गया आपको पता ही नहीं चलेगा, चट मंगनी पट ब्याह, कुछ इस प्रकार की स्थिति आपको देखने को मिल सकती है। और यदि पहले से चर्चा हो रही है तो डेफिनेटली उसको आप कह सकते हैं कि संबंध जुड़ने में कोई संदेह नहीं रहेगा। 3 मई के बाद कुछ हालांकि कुछ देख सकते हैं कि संदर्भ में विलंब या कुछ अड़चन या रुकावट देख सकते हैं, क्योंकि जब बृहस्पति आपके द्वादश भाव में प्रवेश कर जाएंगे जो कि सप्तमेश है, तो निश्चित तौर से आप देखेंगे कि बिना मतलब के कुछ संबंध में जुड़ने में बहुत समय लग रहा है, नुकसान हो रहा है, साथ ही कुछ अड़चन देखने को मिल सकती है। और ये भी प्रबल संभावना है कि आपको अगर आपके विदेश से कोई संपर्क है तो वहाँ से भी कुछ आपको विवाह का प्रस्ताव मिल सकता है, तो इस प्रकार की संभावना बनी हुई है। लेकिन जो प्रबल संभावना है वो आपका मई से पहले है, उसके बाद थोड़ा संघर्ष की स्थिति ज़रूर बनेगी। चौथी राशि कर्क राशि के बारे में यदि हम कहें तो आप देखेंगे कि बृहस्पति आपके दशम भाव में गोचर कर रहे हैं, दशमेश जो है शनि आपके अष्टम भाव में गोचर कर रहे हैं, तो स्थिति बहुत संघर्षपूर्ण देख सकते हैं। हालांकि मई के बाद बृहस्पति आपके एकादश भाव में प्रवेश करेंगे तो कुछ अच्छे चांसेस आपको ज़रूर मिलेंगे, कुछ ऑफर्स आपको मिल सकते हैं, विवाह का प्रस्ताव मिल सकता है जिसमें चर्चा भी एक सकारात्मक तौर से देखी जा सकती है। लेकिन कहीं ना कहीं आपके भीतर एक प्रकार की कन्फ्यूजन की स्थिति, भ्रम की स्थिति देखी जा सकती है, क्लैरिटी की कमी रहेगी। देखिए राहु आपके नवम भाव में गोचर करके आपके लगन पर दृष्टि डालेंगे, तो ये आप जान लीजिए कि ये कन्फ्यूजन की स्थिति राहु ज़रूर आपके दिमाग में डालेंगे। आपकी एक्सपेक्टेशन और आपकी रियलिटी से बहुत अलग होगी। देखिए कई बार हम अपनी कल्पनाओं की दुनिया में ज़्यादा जीते हैं जिसकी वजह से जो सामने हमारे सत्य हमारे जीवन होता है उसकी तुलना हम कर पा कर पाते हैं, उसका जो एक्सेप्ट एक्सेप्टेंस होता है वो उसमें हम नहीं रहते हैं। और कई बार हम ये समझ लेते हैं कि जो हम सोच रहे हैं वैसी स्थिति यदि नहीं मिल रही या किसी और व्यक्ति के जीवन में कुछ और स्थिति बनी हुई और आपको वैसी नहीं मिली, इस प्रकार की तुलना जो होती है ना, ये डेफिनेटली एक बहुत बड़ी समस्या खड़ी कर देती है जीवन में। आप कुछ निर्णय लेने की स्थिति में नहीं होते हैं और बहुत से ऐसे ऐसे मौके होते हैं जो आपके हाथ से निकल जाते हैं। उसके बाद जब आपको एक रियलाइजेशन होता है, जब आपको एक प्रकार का कह सकते हैं कि ज्ञान होता है, तब आपको लगता है कि आपने बहुत कुछ मिस कर दिया है। तो कई बार आप अपने ऊपर जब कॉन्फिडेंट ना हो तो किसी समझदार अनुभवी व्यक्ति की आप सलाह लें, किसी अनुभवी ज्योतिष के पास आप जाके उनसे परामर्श ले सकते हैं, क्योंकि खुद के आधार पर कोई निर्णय ना ले तो ये आपके लिए बेहतर रहेगा। और बहुत प्रबल संभावना है कि आप किसी अन्य व्यक्ति के प्रेम में आ सकते हैं जो आपके आपके रेगुलर आप कह सकते हैं कम्युनिटी से बाहर के हों और जिसकी वजह से परिवार में इसको लेकर कुछ तनाव देखा जा सकता है। एक्सेप्टेंस मोड में तो नहीं नज़र आ रहे हैं, क्योंकि आप कोशिश करेंगे कि वो चीज़ को एक्सेप्ट करें जो कि आपके परिवार बिल्कुल ही अगेंस्ट होंगे। तो ये कुछ इस प्रकार का संघर्ष पूरे वर्ष देखा जा सकता है। पांचवी राशि सिंह राशि की यदि हम बात करें तो देखिए सप्तम भाव में शनि गोचर कर रहे हैं, विलंब के कारक है, बहुत विलंब लगाते हैं, बहुत प्रस्ताव आप फाइनल कब, कई बार ऐसा लगता है कि प्रस्ताव फाइनल होते होते एकदम से खत्म हो गया। दूसरी बार केतु आपके द्वितीय भाव में गोचर कर रहे हैं, परिवार का सपोर्ट तो बिल्कुल ना के बराबर मिलेगा। खुद अपने ही आधार पे आप डिसीजन ले लेंगे, निर्णय ले लेंगे और फिर इस वजह से आपको कहीं भी सपोर्ट या सहयोग नहीं मिल पाएगा। कुछ इस प्रकार की स्थिति आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा जैसे मैंने बताया कि शनि आपके सप्तम भाव में गोचर करे तो विलंब आप एक मान के चलिए कि आपको देखने को मिलेगा। परिस्थिति आपके पक्ष में नहीं होने वाली है। आप बहुत कोशिश करेंगे कि जब आपके परिवार आपके पक्ष में होंगे तो आपके पार्टनर के परिवार वाले वो आपके विपक्ष में आ जाएंगे। तो इस प्रकार का उधेड़बुन या उतार चढ़ाव या आप खींचातान देख सकते हैं पूरे वर्ष। तो बहुत संघर्ष के, बड़ा संघर्ष के लिए आपको तैयार रहना होगा। और दूसरी बात, बृहस्पति आपकी अभी नवम भाव में गोचर कर रहे हैं तो मई तक यहाँ पे रहेंगे, तो एक अच्छी संभावना देखी जा सकती है। यदि आप पहले से प्रेम संबंध में हैं तो एक आपके पास मौका मिल सकता है कि आप उस प्रेम संबंध को प्रेम विवाह में परिवर्तित कर सकें। तो इस प्रकार अगर आप प्रयास करेंगे, पूरे फोकस्डली अपने जो परिवार वालों के साथ इसकी चर्चा करेंगे और बहुत सकारात्मक तौर से चर्चा करेंगे, फोर्स नहीं डालेंगे, तो आप देखेंगे कि धीरे-धीरे परिस्थिति आपके जो है पक्ष में बनती जा रही है। तो इस प्रकार की संभावना देख सकते हैं। मई से पहले अच्छी संभावना देखने को मिलेगी। मई के बाद भी कुछ स्थिति आपके पक्ष में ही रहेगी क्योंकि बृहस्पति आपके दशम भाव में आ जाएंगे, तो कुछ ना कुछ आपको ज़रूर लाभ मिलेगा। लेकिन यही बात है कि संघर्ष बहुत बड़ा है। शनि कोई भी काम आपके जीवन में बिना संघर्ष के नहीं देंगे क्योंकि शनि सप्तम भाव में बैठ के लगन पर दृष्टि डाल रहे हैं, तो ये बात आपको समझनी होगी। छठी राशि कन्या राशि के बारे में जान लेते हैं। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में ही कहा था कि 50-50% चांसेस बन रहे हैं। देखिए उसका कारण ये है कि केतु आपके लगन में गोचर कर रहे हैं और राहु आपके सप्तम भाव में, तो ये अच्छा गोचर तो नहीं माना जा सकता। ये पूरे साल इसी इसी अवस्था में रहेंगे और आप देखेंगे कि कहीं ना कहीं आपके दिमाग में कन्फ्यूजन बना हुआ है, डिटैचमेंट बनी हुई है, नीरसतापन देखा जा सकता है, किसी पर विश्वास करने की स्थिति में हम नहीं रहेंगे। राहु बिना मतलब के विलंब देख सकते हैं, अचानक बनते बनते बात एकदम से खत्म हो सकती है, कुछ इस प्रकार की स्थिति आपको देखने को मिलेगी। और दूसरी बात जो सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट यहाँ पे ये है कि सप्तमेश बृहस्पति आपके अष्टम भाव में गोचर कर रहे हैं, तो इस प्रकार की स्थिति आपको देखने को मिलेगी। आप चाह कर भी आप किसी के साथ बंधन में बंध नहीं पाएंगे या विवाह प्रस्ताव फाइनल नहीं हो पाएगा। लेकिन मई के बाद जैसे ही बृहस्पति आपके नवम भाव में प्रवेश करेंगे तो एक राहत की सांस आपको लेनी पड़ेगी।
लेने ले सकते हैं। मेरा मतलब ये है कि क्योंकि राहु क्योंकि बृहस्पति की दृष्टि आपके लगन पे पड़ेगी, जहाँ पे केतु तो आपको कुछ ना कुछ खलबली मचाएंगे, लेकिन बृहस्पति उसको शांत करने में सफल रहेंगे। बृहस्पति की दृष्टि आपके पंचम भाव पे पड़ेगी तो एक प्रकार की क्लैरिटी आपको देखने को मिलेगी, कंफ्यूजन की स्थिति आपको दूर होगी। साथ ही आप एक आपके भीतर एक समझदारी रहेगी, एक गंभीरता रहेगी कि आप एक सही निर्णय ले पाएँ कि जो प्रस्ताव आपको मिला है या जिसके बाद साथ आपकी विवाह की चर्चा हो रही है उसके बारे में आपका क्या ख्याल है, आपका क्या मतभेद है, या जो भी आप लोग के बीच में है डिफरेंसेस है, कुछ भी है, उसको लेके आपके भीतर एक क्लैरिटी देखी जा सकती है और आप तब एक सही निर्णय लेने की स्थिति में अपने आप को पाएंगे। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो मई के बाद जो कह सकते हैं मध्य 2024 के बाद बहुत अच्छी संभावना बन रही है आपके विवाह की। राहु केतु मैं फिर कहूँगी थोड़ा तो आपके बीच में कुछ ना कुछ विलंब डालने की कोशिश करेंगे, एक तरह से कह सकते हैं अवरोध डालने की कोशिश करेंगे, लेकिन बृहस्पति पूरी तरीके से आपको सपोर्ट करेंगे। तो आपको बृहस्पति का उपाय करना है, बहुत ज़रूरी है यदि आप चाहते हैं कि आपका विवाह बिना विलंब के, बिना किसी रुकावट के संपन्न हो, क्योंकि बृहस्पति आपके सप्तमेश है, सप्तम भाव के स्वामी है, तो निश्चित इनका जो है शुभ होना बहुत ही ज़रूरी है। बृहस्पति नवम भाव में आके अपनी शुभ दृष्टि जरूर डालेंगे, लेकिन आपको इन्हें बल देना होगा क्योंकि नवम भाव के स्वामी जो है वो शुक्र हैं। तो बृहस्पति यहाँ पे जो है अपनी शत्रु राशि में होंगे, तो यहाँ पे कंफर्टेबल तो फील नहीं करेंगे, लेकिन कारक यहाँ के हैं, नवे नवम भाव के कारक है, तो डेफिनेटली बहुत आपकी मदद करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि मध्य 2024 के बाद अच्छी संभावना बन रही है। आपको राहु केतु का भी उपाय करना चाहिए, साथ ही बृहस्पति का उपाय जरूर करना चाहिए। सातवीं राशि तुला राशि के बारे में जान लेते हैं। देखिए बृहस्पति आपके सप्तम भाव में गोचर करे, बहुत अच्छी स्थिति है, खासकर मध्य 2024 से पहले का जो भाग है वो आपके फेवर में रहेगा, आपके अनुकूल रहेगा। विवाह का प्रस्ताव निश्चित तौर से फाइनल होगा, अगर कोई मिला है तो आप समझ लीजिए वो फाइनल होगा। बृहस्पति यहाँ पे बैठ के लगन पर दृष्टि डाल रहे हैं तो डेफिनेटली आप ये समझेंगे कि आपके भीतर एक क्लैरिटी है, आप ये समझ रहे हैं कि क्या आपको करना है और क्या नहीं करना है, तो इस प्रकार की स्थिति आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा आप देखेंगे कि पंचम भाव में शनि गोचर कर रहे हैं और आपके जो लग्नेश है शुरुआत जो करने जा रहे हैं आपके द्वितीय भाव से करने जा रहे हैं, तो कह सकते हैं शुरुआत में कोई बड़ी बात नहीं होगी यदि आपका विवाह प्रस्ताव जो है कंफर्म हो जाए, फाइनल हो जाए, और ये एक अच्छी शुरुआत आप देख सकते हैं। अगर मई के बाद यदि मध्य 2024 के बाद की बात करें तो आपके बृहस्पति अष्टम भाव में प्रवेश कर जाएंगे। हालांकि बृहस्पति अष्टम भाव में प्रवेश कर जाएंगे तो आपके सप्तमेश है उनकी स्थिति के बारे में हम देखना होगा, क्योंकि सप्तमेश आपके मंगल है और मंगल की स्थिति बार बार परिवर्तित होती रहती है। शुरुआत आपके द्वितीय भाव में करने जा रही हैं तो हो सकता है स्थान से बाहर आपका जो है विवाह का प्रस्ताव आपको मिले, लेकिन कुल मिला के स्थिति आपके लिए थोड़ा संघर्षमय हो जाती है। कुछ बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन देख सकते हैं मध्य 2024 के बाद, या कुछ एडजस्टमेंट की स्थिति आपको देखने को मिल सकती है, कुछ समझौते की स्थिति देखने को मिल सकती है, इस प्रकार का आप देख सकते हैं। लेकिन मध्य 2024 से पहले कहें तो बहुत अच्छी प्रबल संभावना बनने जा रही है। प्रेम विवाह की चर्चा भी सकारात्मक रहेगी, साथ ही आपके जो रिश्ते में एक प्रकार की गंभीरता रहेगी।
शनि इस प्रकार का आपको कंफर्म करेंगे कि आप जिसके साथ संबंध में जुड़ने जा रहे हैं उनमें समझदारी रहे, ईमानदारी रहे, तो ही ये रिश्ता आगे बढ़ पाएगा। तो ये इसी आधार पर आप अपने जो संबंध को प्रेम विवाह के में परिवर्तित कर पाएंगे। तो बहुत अच्छी संभावना शुरुआत में बनने जा रही है। और उसके बाद अगर हम बात करें मध्य 2024 की बात की बात करें तो संघर्ष निश्चित तौर से देखा जा सकता है। आठवीं राशि वृश्चिक राशि के बारे में यदि हम कहें तो शुरुआत देखिए आपके लगन में ही शुक्र करने जा रही हैं और अगर बृहस्पति की स्थिति देखें तो आपके छठे भाव में गोचर करें, जो कि अच्छी स्थिति नहीं है। इसके अलावा अगर हम आपके लिए कहें कि आप मध्य 2024 के बाद की स्थिति आपके फेवर रहेगी तो बहुत ही अतिशयोक्ति नहीं होगी। देखिए बृहस्पति आपके सप्तम भाव में आ जाएंगे और ये बहुत ही अच्छी स्थिति बनने जा रही है। सप्तम भाव में बैठ के लगन पर दृष्टि डालेंगे तो एक प्रकार देखेंगे कि आप विवाह का जो प्रस्ताव है, परिवार का सपोर्ट आपको देखने को मिल रहा है, साथ ही आपके भीतर क्लैरिटी है, समझदारी है, गंभीरता है। इस बार आप निर्णय लेने में सक्षम महसूस करेंगे, कोई कंफ्यूजन की स्थिति नहीं रहेगी। राहु केतु आपके एकादश और पंचम भाव में बैठ के कुछ काम खराब करने की कोशिश करेंगे। मैं फिर कह रही हूँ, हो सकता है कि आप किसी व्यक्ति के साथ जुड़ाव हो आपका या किसी के साथ संबंध ऐसा बने जो आपके परिवार के ठीक विपरीत कल्चर से बिलोंग करते हो और जिसकी वजह से आपके परिवार में एक प्रकार का तनाव भी देखा जा सकता है। तो ये शुरुआत तो आप देख सकते हैं कि कुछ इस प्रकार की देखने को मिल सकती है। अब बृहस्पति आपके जैसे सप्तम भाव में प्रवेश करेंगे तो हो सकता है स्थिति आपकी धीरे धीरे पक्ष में बननी शुरू हो जाए। जल्दबाजी बिल्कुल ना दिखाएं, पेशेंस रखें अपने भीतर, अपने भीतर धैर्य रखें। यदि आप अपने संबंध को लेकर बहुत ही गंभीर हैं तो आप उसे समय दें, साथ में परिवार वालों को समय दें। किसी प्रकार का कोई फोर्स ना डालें, कोई दबाव ना डालें यदि आप चाहते हैं कि सब कुछ सही तरह से संपन्न हो। तो मध्य 2024 तक यदि आप इंतज़ार कर सकते हैं, प्रतीक्षा कर सकते हैं तो आपको ज़रूर करना चाहिए। उसके बाद की स्थिति आपके फेवर में बनेगी ज़रूर। नौवीं राशि धनु राशि के बारे में यदि हम बात करें तो देखिए आपकी जो नए वर्ष की शुरुआत होने जा रही है, मंगल सूर्य बुध आपके लगन में ही गोचर कर रहे हैं। अब सप्तमेश जो है आपके लगन भाव में गोचर कर रहे हैं, तो इस प्रकार आप समझेंगे कि आप अपने पक्ष को लेकर बहुत ही जो है कह सकते हैं कि दृढ़ रहेंगे, स्ट्रांग रहेंगे। एक स्ट्रांग डिसीजन, आप एक बोल्ड डिसीजन ले सकते हैं अपने विवाह को लेके। और दूसरी बात यह कि अभी शुक्र जो है शुरुआत आपके द्वादश भाव में गोचर करने जा रहे हैं, बृहस्पति आपके पंचम भाव में गोचर कर रहे हैं। तो आप ये देखेंगे बृहस्पति की दृष्टि जो है आपके लगन में पड़ रही है। प्रेम विवाह की चर्चा सकारात्मक रहेगी और प्रेम विवाह के लिए ही आप एक स्ट्रॉन्ग डिसीजन ले सकते हैं, बोल्ड डिसीजन ले सकते हैं। परिवार वालों का सपोर्ट धीरे धीरे आपके पक्ष में बनता चला जाएगा, लेकिन जो प्रबल संभावना बनेगी वो आप देखेंगे कि शुरुआत तो मैं नहीं कह सकती, लेकिन हाँ जनवरी फरवरी के बाद कुछ अच्छी संभावना आपको देखने को मिलेगी। अब मई के बाद बृहस्पति आपके छठे भाव में प्रवेश कर जाएंगे, तो अब आप थोड़ा कुछ उतार चढ़ाव या कुछ तनाव इसके संदर्भ में देखा जा सकता है। तो मध्य 2024 के बाद की स्थिति कह सकते हैं कि डावाडोल रह सकती है, इतनी स्ट्रांग नहीं रहेगी जितनी वो पहले रहेगी। तो पहले अच्छी स्थिति बनने जा रही है। यदि आपका कुछ बात चल रही है तो धैर्य से काम ले, आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। दसवीं राशि मकर राशि के बारे में हम बात करें तो मकर राशि की यदि हम देखें तो देखिए आपके लग्नेश द्वितीय भाव में गोचर करें कि अच्छी स्थिति है। बृहस्पति आपके चतुर्थ भाव में गोचर करें, ये भी बहुत अच्छी स्थिति है। तो संघर्ष आपको देखने को मिल सकता है क्योंकि केतु राहु आपके जो है राहु है तृतीय भाव में गोचर करें और जो केतु आपके नवम भाव में गोचर करें और केतु की दृष्टि आपके लगन पर पड़ रही है। एक प्रकार की आप कह सकते हैं नीरसतापन या डिटैचमेंट, या आप ऐसा लग सकता है कि आपको किसी के साथ किसी रिलेशनशिप में नहीं आना है। कुल मिला के समस्या आपके भीतर ही रहेगी, आपके द्वारा ही रहेगी। आपको विवाह का प्रस्ताव मिला है, आपके परिवार का सपोर्ट मिला है, लेकिन आप खुद ही इस चीज़ से दूर भाग रहे हैं, वो एक डिफरेंट जो है सिचुएशन है, एक विपरीत परिस्थिति आप देख सकते हैं। तो जो कुछ है वो आप पे निर्भर करता है। आपके मूड स्विंग्स देखे जा सकते हैं। कभी आपको लगेगा कि आप जिनके साथ विवाह करना चाहते हैं तो उनके साथ अपना जीवन बिताना चाहते हैं, लेकिन वहाँ वैसी परिस्थिति उनके पक्ष में नहीं बन रही, तो आप जिनके साथ आपको विवाह करने के लिए बाध्य किया जा रहा है उनके साथ आप सहज महसूस नहीं करेंगे। अब ये दोनों स्थिति के साथ आप निपटना चाहेंगे, लेकिन इन दोनों स्थिति से बाहर भी निकलना चाहेंगे या इसे दूर भागना चाहेंगे। तो ये उतार चढ़ाव निश्चित तौर से आप देखेंगे कि पूरे वर्ष आपको देखने को मिलेगा। बृहस्पति आपके पंचम भाव में जैसे ही प्रवेश करेंगे, इनकी दृष्टि आपके लगन पे पड़ेगी, यानी मध्य 2024 के बाद, तब आप देखेंगे कुछ राहत आपको मिल रहा है, अच्छा रिलीफ आपको मिल रहा है। और आप कह सकते हैं कि अब तक आपके दिमाग में जो उधेड़ बुन चल रही थी, कुछ ना कुछ आपको एक किसी का आपको मार्गदर्शन प्राप्त होगा, या आप चाहे तो आप गुरु कह लीजिए या कुछ ऐसे एक्सपीरियंस पर्सन कह सकते हैं, अनुभवी व्यक्ति कह सकते हैं जिनका मार्गदर्शन आपको प्राप्त होगा, एक इन्फ्लुएंशियल व्यक्ति कह सकते हैं, उनका इन्फ्लुएंस आपके ऊपर पड़ेगा, प्रभाव पड़ेगा और जिसकी वजह से आप अपने जो निर्णय सही लेने के सक्षम में नजर आएंगे। दूसरी बात, आपकी संगति, एसोसिएशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो कि मध्य 2024 के बाद आप देखेंगे कुछ अच्छा परिवर्तन। ये संगति, जो भी व्यक्ति आपके जीवन में आएंगे, इसकी वजह से आपके जो सोच में परिवर्तन आएगा, निर्णय लेने में आपको एक प्रकार से कॉन्फिडेंट महसूस होगा। दूसरी बात यह कि आपके भीतर तो एक दृढ़ निश्चय की शक्ति है, लेकिन कई बार आप अपने परिवार के दबाव में आकर उसको पीछे हटा देते हैं, और लेकिन 2024 के बाद ये स्थिति आपके सामने बहुत क्लियर होने जा रही है। तो आपकी जो भी कन्फ्यूजन की स्थिति है, भ्रम की स्थिति है, वो बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। साथ ही आप थोड़ा पेशेंस रखें, थोड़ा धैर्य रखें, स्थिति आपके पक्ष में बनेगी 2024 के मध्य के बाद। ग्यारहवीं राशि कुंभ राशि की यदि हम बात करें तो शनि देखिए आपके लग्नेश आपके लगन पे ही गोचर कर रहे हैं और सप्तम में दृष्टि डाल रहे हैं, तो विलंब जरूर देखने को मिलेगा। यदि आप पहले से काफ़ी संघर्ष कर रहे हैं, विवाह की चर्चा भी चल रही है लेकिन बात नहीं बन पा रही, तो नए वर्ष में यानी 2024 में ये बात बनती नजर आ रही है। साथ ही आप देखेंगे कि जो बृहस्पति है आपके तृतीय भाव में गोचर कर रहे हैं, मई 2024 के बाद आप देखिए स्थिति आपके पक्ष में बनती नजर आ रही है। जो अब तक परिवार आपका साथ नहीं दे रहा था वो अचानक आपके फेवर में आना शुरू हो जाएंगे।
मध्य 2024 के बाद बृहस्पति आपके चतुर्थ भाव में प्रवेश कर जाएंगे, लगन में प्रवेश कर जाएंगे, यानी कि 1 4 7 10 जो कि शुभ भाव है। अब यहाँ पे शुभ ग्रह की अगर युति हो जाए या उनका प्रवेश हो जाए या शुभ ग्रह के यहाँ पे आप कह सकते हैं गोचर में अगर आ जाए तो आप देखेंगे कि काम धीरे धीरे बनना शुरू हो गए हैं। घर में आपके किसी बुजुर्ग व्यक्ति का आपको मार्गदर्शन प्राप्त होगा, उनका साथ प्राप्त होगा, सहयोग प्राप्त होगा, सपोर्ट प्राप्त होगा और इसी आधार पे आप अपने विवाह को संपन्न कराने में सक्सेसफुल रहेंगे, सफल रहेंगे। 2024 के मध्य की बात की स्थिति आपके फेवर में बनती चली आ रही है। उसके पहले की स्थिति आप देख सकते हैं कि किसी ना किसी पारिवारिक व्यक्ति के कारण अवरोध या विरोध देखना पड़ सकता है, यानी संघर्ष तो काफ़ी बड़ा है। यदि आप प्रेम विवाह के भी चर्चा करना जा रहे हैं अपने परिवार वालों के साथ तो वो इतना आसान नहीं होगा। आपके परिवार के द्वारा भी कोई विवाह का प्रस्ताव मिलेगा जो हो सकता है आपको मंजूर ना हो, आपको ना मंजूर हो और जिसकी वजह से एक प्रकार का तनाव आपके परिवार में इसको लेकर देखा जा सकता है। तो मध्य 2024 के बाद की स्थिति आपके लिए फेवर में रहेगी। आप तब तक अपना धैर्य बना के रखें। हो सके तो आप अपने बृहस्पति का उपाय कर सकते हैं और हो सके तो आप नित्य सूर्य को अर्घ दें, बहुत ही ज़रूरी है। आपके सप्तमेश के स्वामी, सप्तमेश आपके सप्तम भाव के स्वामी हैं। बारहवीं राशि मीन राशि के बारे में जानेंगे तो देखिए थोड़ी स्थिति आपके लिए विकट है। राहु केतु आपके लगन और सप्तम भाव में गोचर कर रहे हैं और यहाँ पे शनि आपके द्वादश भाव में गोचर कर रहे हैं। बृहस्पति आपके जो लग्नेश है द्वितीय भाव में गोचर कर रहे हैं। देखिए लग्नेश आपके जो है द्वितीय भाव में चले गए, लगन में राहु और केतु आ गए हैं, तो आप समझेंगे कि परिवार की वजह से कोई दबाव महसूस करें, आप खुद के भीतर किसी प्रकार के कंफ्यूजन की स्थिति देख सकते हैं। निर्णय क्या लेना है क्या नहीं लेना है इस बात की आपको क्लैरिटी नहीं मिल पाएगी और यही एक वजह होगी जिसकी वजह से विलंब देखा जा सकता है। बिना मतलब के आप कह सकते हैं कि समय लग सकता है और आपका जो भी विवाह प्रस्ताव आपको मिला है उसमें आपको कॉन्फिडेंट महसूस नहीं होगा। जिसके साथ आपको कॉन्फिडेंट महसूस होगा वहाँ से परिवार वालों का जो है कॉन्फिडेंट जो है बिल्कुल अलग हो जाएगा। तो इस प्रकार की विकट स्थिति, उतार चढ़ाव या असमंजस की स्थिति देखने को मिल सकती है। इसके अलावा जैसे बृहस्पति आपके द्वितीय और तृतीय भाव में आएंगे तो ये भी थोड़ा कुछ स्थिति आपके पक्ष में तो नहीं है। पहले फिर भी कुछ स्थिति बेटर है, लेकिन उसके बाद थोड़ी स्थिति डामाडोल हो सकती है। कुल मिला के आपको राहु केतु का उपाय करना चाहिए। केतु सप्तम भाव में विवाह को संपन्न करने में बिल्कुल भी आपकी सहायता नहीं करेंगे। तो केतु का उपाय करने के लिए आप गणपति जी का जाप करें और कुत्ते को भोजन खिलाएं। नित्य आप करें, बिना सोचे विचारे कब तक करना है आपको, पूरे वर्ष आपको ये उपाय करना है। गाय की सेवा करें, इससे आपको ज़रूर लाभ प्राप्त होगा। तो दर्शकों मैं कुछ उपाय बताने जा रही हूँ, आप इसे ज़रूर करें। बृहस्पति का उपाय ज़रूर करें। यदि आपकी कुंडली में शुक्र पीड़ित है तो शुक्र का भी उपाय आपको करना चाहिए, उनके वैदिक मंत्र का जाप करना चाहिए, नित्य जाप करें। नहीं तो आपको प्रत्येक शुक्रवार को माता लक्ष्मी को जो है सफ़ेद जो है फूल पुष्प चढ़ा सकते हैं और मीठा भोग लगा सकते हैं सफ़ेद मिठाई का। इसके अलावा आप हो सके तो दुर्गा सप्तशती में वर्णित बहुत से ऐसे सिद्ध मंत्र हैं जिनका आप जाप कर सकते हैं विवाह के लिए। और कन्याओं के लिए तो आप कात्यायनी माता की पूजा आप ज़रूर करें, उनका मंत्र का जाप करें तो इससे आपको विशेष लाभ प्राप्त होगा। लेकिन आप सभी को बृहस्पति का उपाय करना है। बृहस्पति के लिए आपको बृहस्पतिवार वाले दिन पीले वस्त्र धारण करने हैं, केला नहीं खाना है और काले वस्त्र आपको धारण नहीं करने बृहस्पतिवार को। हो सके तो पीली वस्तु का दान करें और यदि आपके पास समय है तो विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ आप ज़रूर करें। प्रत्येक बृहस्पतिवार को करें यदि आप रोज़ नहीं कर सकते हैं। एकादशी व्रत रखना भी इसके लिए बहुत ही कह सकते हैं लाभप्रद है। दर्शकों, आपके जो भी प्रश्न, सजेशन या राय है आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें। हरे कृष्णा।